Hello friends, I welcome you all to my YouTube channel. आज हम करेंगे articles in English grammar. So अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आपको लेटेस्ट नोटिफिकेशन मिलती रहे। और अगर आपने मेरी पिछली वीडियोस नहीं देखी हैं जिसमें हमने नाउन्स को और एडजेक्टिव्स को पूरी की पूरी डिटेल में उसको कंप्लीट किया, जिसमें नाउन्स पे हमने तीन पोर्शंस किए थे और जो एडजेक्टिव था उस पर हमने सेवन वीडियोस की हैं। सो प्लीज़ आप ज़रूर उन्हें वीडियोस को भी ज़रूर देखिए क्योंकि बिल्कुल बेसिक से वो चीज़ें हैं। क्योंकि अगर आपका बेसिक क्लियर होगा तब आपको किसी भी तरह के प्रॉब्लम को सॉल्व करने में बिल्कुल भी प्रॉब्लम नहीं आएगी। क्योंकि कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम्स में क्या होता है कि हम इन सेक्शंस में ज़्यादा फोकस नहीं करते हैं, जिससे हमें आगे बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम होती है। तो आप प्लीज़ इन जितने भी सेक्शंस हैं उनको कम्प्लीटली कवर करिए। आज हम देखेंगे आर्टिकल्स इन English Grammar. देखिए आर्टिकल्स क्या होते हैं। आर्टिकल्स आप यहाँ पे देख सकते हैं ए, एन और दा। ए, एन और दा जो होंगे वो आर्टिकल्स होते हैं। The three words a and the are also referred to as articles. These three are part of a special category of demonstrative adjectives. हमने डेमोन्स्ट्रेटिव एडजेक्टिव्स में देखा था कि ये किसके पार्ट्स हैं, डेमोन्स्ट्रेटिव एडजेक्टिव्स के ही पार्ट होता है ये आर्टिकल्स। आर्टिकल्स क्या होते हैं? Articles precede the noun and are generally the first adjective for that noun. If more than one adjective is used describing a noun, the article is used before any of other. देखिए वाक्य में उपयोग करते समय आर्टिकल को संज्ञा के पहले लगाया जाता है। संज्ञा क्या होती है? नाउन होता है। तो किसी भी सेंटेंस के अंदर नाउन से पहले आप क्या यूज़ करते हैं? आर्टिकल का यूज़ करते हैं। यदि एक से अधिक विशेषण मौजूद हों, आपने देखा था पीछे सेंटेंसेस में जहाँ पे आपके नाउन के लिए एक से ज़्यादा एडजेक्टिव्स थे, तो वहाँ पे आपने एडजेक्टिव्स जो आपने यूज़ किया था तो आर्टिकल सबसे पहले आता है। तो आपने देखा था जब हमने एक एग्जाम्पल की थी, हमने एक एग्जाम्पल कवर किया था, a tall and handsome man walked on the road. तो इस तरह से आप देख सकते हैं कि हमने वहाँ पे ए यूज़ किया था एडजेक्टिव, क्योंकि उस नाउन को डिफाइन करने के लिए बहुत सारे एडजेक्टिव्स थे, तो उस एडजेक्टिव के आगे हमने आर्टिकल यूज़ किया था। तो इसमें बताया गया है कि अगर एक से ज़्यादा एडजेक्टिव्स हैं तब भी आपको आर्टिकल यूज़ करना पड़ेगा सबसे पहले उनको डिफाइन करने के लिए। अब देखते हैं कितने तरह के आर्टिकल्स होते हैं। There are two type of articles. तो दो तरह के आर्टिकल्स होते हैं। एक आर्टिकल होता है a an the is called indefinite article while the is called the definite article. अगर हम बात करते हैं ए और एन, तो ये दोनों एक कैटेगरी में आते हैं जिसे हम कहते हैं इनडेफिनेट। इनडेफिनेट का मतलब क्या होता है?
जो प्रॉपरली हमें जिसके लिए हम डिटरमाइन नहीं, जिसे हम प्रॉपरली जो है वो किसी पर्टिकुलर चीज़ के बारे में नहीं बात की गई। बट अगर हम डेफिनेट की बात करते हैं, जिसके लिए हम बिल्कुल निश्चित जो तौर पे बात करते हैं, तब हम दा यूज़ करते हैं, जो कि दूसरा आर्टिकल का टाइप है। तो आर्टिकल्स जो हैं वो दो पार्ट्स में डिवाइडेड हैं, इनडेफिनेट आर्टिकल्स और डेफिनेट आर्टिकल्स। आर्टिकल्स दो प्रकार के होते हैं, ए एन और the. A an indefinite article है, अनिश्चित आर्टिकल, और दा जो है वो डेफिनेट और निश्चित आर्टिकल है। As a general rule, an article is used before every singular common noun except when a noun is used in a general case. तो जब भी आप देखें आर्टिकल जो है वो हमेशा हमारा जब सिंगुलर कॉमन नाउन होता है, जब जो नाउन है वो सिंगुलर फॉर्म में होता है, उसके साथ हम ए आर्टिकल का यूज़ करते हैं। बल्कि कब इसका यूज़ नहीं किया जाता, ये एक आम नियम है कि वाक्य में एक वचन या जातिवाचक संज्ञा के आगे एक आर्टिकल का उपयोग किया जाता है। आर्टिकल का उपयोग केवल उन संज्ञों के आगे नहीं किया जाता जिन्हें एक आम अर्थ में किया गया हो। तो when a noun is used in general sense, जब हम नाउन का यूज़ करते हैं एक जनरल सेंस में, तब हम उसके आगे ना आर्टिकल्स का यूज़ नहीं करते हैं। पर जब हम देखते हैं कि हमारे पास सिंगुलर कॉमन नाउन है, कॉमन नाउन मतलब हम जब सभी के लिए उस चीज़ को अप्लाई कर सकते हैं, तो उसके साथ हम यूज़ कर लेते हैं ए को आर्टिकल को। तो अगर हम देखते हैं एग्जाम्पल, तो इस एग्जाम्पल में आपको क्लियर हो जाएगा। Example of article, she is a girl. तो यहाँ पे जो गर्ल है वो एक कॉमन नाउन है, कॉमन नाउन है और वो सिंगुलर है, तो उसके साथ हमने ए आर्टिकल का यूज़ किया। I saw an aeroplane in the sky. जो एरोप्लेन है, जितने भी एरोप्लेन्स हैं वो सभी एरोप्लेन्स ही हैं और उनके आगे हमने एन का यूज़ किया। जो एन जो है वो हमने इसलिए यूज़ किया क्योंकि यहाँ पे सिंगुलर की बात की जा रही है। और हमें पता है जब कभी भी हमारे पास ए, ई, आई, ओ और यू इस तरह के जब हमारे वोवल साउंड होती है, जब हम किसी वर्ड को रीड करते हैं तो अगर हमारी वोवल साउंड निकलती है जैसे ए, ई, आई, ओ, यू इससे स्टार्ट होते हैं, तब हमें क्या करना है, उसके आगे एन का यूज़ करना होता है। सो गर्ल ए आ, पहले ए और एरोप्लेन के प्लेस पहले क्या यूज़ किया एन, और स्काई के लिए पहले हमने दा का यूज़ किया। यहाँ पे देखिए दा स्काई यूज़ किया आपने। इसी तरह आर्टिकल प्रयुक्त होते हैं। देखिए जो स्काई है वो दा पर्टिकुलर स्काई है, स्काई जो है वो एक ही है, तो उसी के बारे में बात की जा रही है, तो यहाँ पे हम दा का यूज़ करते हैं उसको डिफाइन करने के लिए। एंड मैन is mortal, जो मैन है वो क्या है, मॉर्टल है। यहाँ मैन और मॉर्टल दोनों ही संज्ञाओं का प्रयोग एक आम अर्थ में किया गया है।
इसलिए आर्टिकल का उपयोग नहीं किया गया। यहाँ पे ये जो है दोनों मैन और जो मॉर्टल हैं, ये आम अर्थ में इसका जनरल सेंस में इनका यूज़ किया गया है कि मैन is mortal. तो यहाँ पे इसलिए हमने इसके आगे कोई भी नाउन का आर्टिकल का यूज़ नहीं किया है। जब कभी भी जनरल सेंस में यूज़ किया जाता है किसी भी सेंटेंस को, तब उसके आगे हम आर्टिकल का यूज़ नहीं करते। देखिए type of articles, definite article, indefinite article, दो तरह के आर्टिकल्स हो गए, डेफिनेट और इनडेफिनेट, और ओमिशन ऑफ आर्टिकल और रेपिटेशन ऑफ आर्टिकल। अब हम देखते हैं, ये चार्ट है डेफिनेट आर्टिकल, पहले देख लेते हैं। डेफिनेट आर्टिकल क्या होता है? इनडेफिनेट आर्टिकल ए एंड, ठीक है, तो जो हमारा आर्टिकल है डेफिनेट आर्टिकल वो क्या है, ए और एन। ए एन का A and are recognized as indefinite articles because the noun that they are connected to does not indicate an particular object or person. देखिए ए और एन जो होता है ये इनडेफिनेट आर्टिकल्स होते हैं। जब हम किसी निश्चित व्यक्ति या वस्तु के बारे में बात नहीं करते तब हम उसके साथ ए और एन का यूज़ करते हैं। The use of a and an before a noun is decided by the starting sound. हमने पहले भी देखा था कि इसका स्टार्टिंग साउंड जिस तरह से जब हम उन्हें बोल के देखते हैं तो अगर हम उनकी जो स्टार्टिंग साउंड होती है वो वोवल में आती है ए ई आई ओ यू, तब हम उसके साथ एन यूज़ करते हैं। If the word starts with vowel sound then it is preceded by an, otherwise by a. So शब्द के पहले ए लगेगा या एन, इसका निर्णय उसके पहले अक्षर के उच्चारण के आधार पर किया जाता है। यदि पहले शब्द का उच्चारण वोवल साउंड ध्वनि देता है तो एन का उपयोग किया जाता है, नहीं तो ए का। उदाहरण के लिए जैसे आपके पास यहाँ पे एग्जाम्पल है ए बॉक्स, तो यहाँ पे आपने देखा कि वोवल साउंड यहाँ पे नहीं आई बॉक्स में, तो आपने यहाँ पे ए का यूज़ किया। एनिमल, एन एनिमल, क्यों एन क्यों यूज़ किया? क्योंकि यहाँ से एनिमल को ए से, ए जो है वोवल साउंड निकल रही है, इसलिए हम एन यूज़ कर रहे हैं। और अगर आप बात करते हैं मैन की, तो उसमें भी मैन से यहाँ पे ए की आवाज़ नहीं आ रही है, ई आई ओ यू की आवाज़ नहीं आ रही है, इसीलिए हमने यहाँ पे ए यूज़ किया। और एलिफेंट में एलिफेंट, तो ई से हमारी वोवल साउंड निकल रही है, इसीलिए हमने यहाँ पे एन का यूज़ किया। उसके बाद आप ये भी रिमेंबर रख, याद करना पड़ेगा आपको कि it is vowel sound and not the vowel letter. तो आपको ये नहीं देखना, अगर मैं एग्जाम्पल लेती हूँ तो अगर यहाँ पे लिखा है ए ठीक है? देखिए, अब आप इसे किस तरह से रीड करेंगे? एम एल ए को क्या करेंगे? अगर आपके पास लिखा हो एम एल ए और आपको उसके आगे आर्टिकल यूज़ करना है तो आप क्या आर्टिकल यूज़ करेंगे? आप M L A M L A तो आप देखेंगे ए से इसकी वोवल साउंड होती है, इसलिए इसका साथ एन लगेगा। बट क्या हम क्या करते हैं? हम देखेंगे कि यहाँ पे एम से स्टार्ट हुआ है वर्ड तो इसका मतलब यहाँ पे ए लग जाएगा। तो ये बिल्कुल रॉन्ग है। इस तरह से कहा गया है कि आपको उसकी वोवल साउंड चेक करनी है, आपको वोवल लेटर चेक नहीं करना। तो इस तरह से अगर हम यूनिवर्सिटी की बात करते हैं तो यहाँ पे है यूनिवर्सिटी यूनिवर्सिटी तो यहाँ पे यू की साउंड नहीं आ रही है, इसलिए आप ए यूज़ कर रहे हैं। और एन आवर एन आवर तो यहाँ पे आप एन का यूज़ कर रहे हैं। तो इस तरह से आपको वोवल साउंड चेक करनी है। If the word does not start with vowel sound then it is preceded by a even and if the word spelling starts with a vowel letter. So आपको करना है, यदि किसी शब्द का उच्चारण वोवल ध्वनि नहीं होता तो उसके आगे ए लगता है, भले ही लिखने में उसका पहला अक्षर एक वोवल अक्षर हो। जैसे हम बात करते हैं वन रुपी नॉट वन व, तो यहाँ पे हम देखते हैं कि यहाँ पे ओ एन ई बेशक ये ओ से स्टार्ट हो रहा है, बट इसके साथ हम एन नहीं यूज़ करेंगे क्योंकि यहाँ पे ए ई ओ आई यू की जो वोवल साउंड है वो नहीं है। सो यहाँ पे ए यूज़ किया है। सो जितने भी इंडेफिनिट आर्टिकल्स होते हैं उनका यूज़ हम नाउन्स के साथ करते हैं जो कि सिंगुलर फॉर्म में होती हैं। तो अब देखते हैं डेफिनेट आर्टिकल्स क्या होते हैं। डेफिनेट आर्टिकल्स जो द वाले होते हैं, तो ये जो द है वो डेफिनेट आर्टिकल है और ये नाउन से पहले लगता है और ये इंडिकेट करता है डेफिनेट पर्सन और ऑब्जेक्ट को। सो, क्योंकि किसी एक विशेष या निश्चित व्यक्ति वस्तु का बोध करवाता है। रूल यहाँ पे क्या है, a definite article is used before a noun that represent a well identified object और ए पर्सन। जो डेफिनेट आर्टिकल दा का उपयोग एक ऐसे संज्ञा के पहले किया जाता है जिसके पहले किया जा चुका हो या जिसकी पहचान पर कोई संदेह ना हो। जिसकी पहचान पे हमें कोई संदेह नहीं है, जिसका यूज़ हम पहले कर चुके हैं, उसी का ही हम आ, फिर से उसका यूज़ कर रहे हैं, तो उस उस नाउन के साथ हम दा यूज़ करते हैं कि ये बताने के लिए कि हमें इसके बारे में पहले से ही जो इन्फॉर्मेशन है। जैसे हम बात कर रहे हैं the pen that you use is very good, कि जो पेन तुमने यूज़ किया था वो बहुत अच्छा था। तो यहाँ पे बात की है the pen, मतलब वो पेन की इंफॉर्मेशन आपके पास ऑलरेडी है या आपने उसको यूज़ किया है। Let us go to the classroom, let us go to the classroom, कि क्लासरूम में चलते हैं सभी, ठीक है ना। तो इस तरह से क्या है, रूल बी है definite article is used before a singular noun that represent the Entire type और अ क्लास। तो डेफिनेट आर्टिकल अगर आप यूज़ करते हैं सिंगुलर नाउन से पहले तो वो उसकी पूरी की पूरी जो क्लास है, उसकी टाइप है, उसको वो डिफाइन करता है। तो आपको क्लियर हो गया होगा डेफिनेट आर्टिकल और इंडेफिनेट आर्टिकल। निश्चित वस्तु का जब हमें डेफिनेट चीज़ का पूरा उसके बारे में इंफॉर्मेशन है तो उसके साथ हम दा यूज़ करते हैं, और जब हमें उसके बारे में निश्चित कोई इंफॉर्मेशन नहीं है तब हम उसके साथ इंडेफिनेट आर्टिकल्स ए और एन यूज़ करते हैं। Thank you friends, if you like my video please like, share and subscribe my channel. और अगर आपको कोई भी क्वेरी है आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। Thank you for watching.